हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम Sultan है। आज आपको Plastic Pearls को कल्चर और Natural Pearls से कैसा अलग करना बताऊंगा। जो Plastic Pearls market में आ रहे हैं इसको स्वारोवस्की Pearls भी कहलाता। इसको अलग करने के लिए एक सिंपल टेस्ट ये है कि फील्ड टेस्ट। फील्ड टेस्ट का मतलब आप ये moti को लीजिए, दांत के नीचे रख के लाइट कतरिए, कतरने पर अपने को प्लास्टिक का Pearls नरम रहेगा। और culture pearl या Natural Pearl आप दांत के नीचे रख के यूँ कतरने पर कांच को कतरे जैसा या पत्थर को कतरे जैसा फीलिंग आपको दिखेंगे। इस प्रकार से आपको Plastic Pearls से नेचुरल या culture pearl को अलग कर सकते हैं। और दूसरा वे ये है कि जब Pearl में होल रहेगा, ड्रिलिंग होल रहेगा, Plastic Pearl में ड्रिलिंग होल आप देखने पर ड्रिलिंग होल के तरफ आपको अंदर दिखेगा और culture pearl या Natural Pearl में ड्रिलिंग होल के तरफ स्मूथ एक स्ट्राइट लाइन के जैसा ही दिखेगा, कुछ अंदर या बाहर जाने का नहीं रहेगा। इस प्रकार से ड्रिलिंग होल को भी देख के अपन ये बोल सकते कि इन Plastic Pearls है या कल्चर या Natural Pearl है। इस प्रकार से अलग कर सकते। नेक्स्ट, सरफेस को स्क्रैच करने पर जब प्लास्टिक का Pearl रहता, अंदर प्लास्टिक की गोली रहती, ऊपर का लेयर ही एक ही आपको moti के जैसा अट्रैक्टिव कोटिंग देके रहता, उसको स्क्रैच करने पर कुछ नीडल या हाथ से स्क्रैच करने पर ऊपर का लेयर निकल गया। इसको अपन इजीली बोल सकते हैं कि ये प्लास्टिक का Pearl है। या Natural Pearl में आप स्क्रैच करने पर ऊपर का लेयर नहीं निकलेगा। इस प्रकार से अपन टेस्ट करके प्लास्टिक के Pearl को कल्चर या Natural Pearl से अलग कर सकते। ये वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। इस वीडियो को 4c Gem Testing Lab और gemmological institute Hyderabad की तरफ से रिलीज़ किया गया है।